साथियों, गरीब का, शोषित का, वंचित का अगर सबसे ज्यादा कोई नुकसान करता है तो वो भ्रष्टाचार है। मध्यम वर्गीय परिवारों पर सबसे ज्यादा बोझ अगर कोई डालता है वो भ्रष्टाचार है। देश की विकास की यात्रा की कमर को तोड़ देता है तो वो भ्रष्टाचार है। भ्रष्टाचार गरीब से उसका अधिकार छीनता है, उसका जीवन मुश्किल बनाता है। इसलिए पिछले चार साढ़े चार साल से हमारी सरकार जहां एक तरफ गरीब को अधिकार दिला रही है, वहीं काले धन और भ्रष्टाचार के खिलाफ पूरी ताकत से लड़ाई लड़ रही है। भाइयों और बहनों, एक तरफ हमारी सरकार प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत एक करोड़ पच्चीस लाख से ज्यादा गरीबों को घर दे चुकी है, वहीं बेनामी संपत्ति कानून के तहत भ्रष्टाचारियों के पांच हजार करोड़ रुपए के बंगले और गाड़ियों को जब्त किया जा चुका है। एक तरफ हमारी सरकार नौजवानों को सिर्फ एक दिन में नई कंपनी के रजिस्टर की सुविधा दे रही है, तो दूसरी तरफ भ्रष्टाचार की बहुत बड़ी जड़ मानी जाने वाली सवा तीन लाख से ज्यादा संदिग्ध कंपनियों का रजिस्ट्रेशन रद्द करने का भी हमने काम किया है। एक तरफ हमारी सरकार ने महिलाओं को, नौजवानों को स्वरोजगार के लिए मुद्रा योजना के तहत बिना बैंक गारंटी सात लाख करोड़ रुपए का कर्ज दिया है, तो वहीं दूसरी तरफ पहले की सरकारों ने बैंकों के जो लाखों करोड़ों रुपए फंसाए थे, उसमें से तीन लाख करोड़ रुपए हमारी सरकार वापस ला चुकी है। एक तरफ हमारी सरकार आयुष्मान भारत योजना के तहत गरीबों को पांच लाख रुपए तक के मुफ्त इलाज की सुविधा दे रही है, तो वहीं दूसरी तरफ मेडिकल सेक्टर में भ्रष्टाचार खत्म करने के लिए भी सख्त कदम उठा रही है। साथियों, चार साल पहले कोई नहीं सोच सकता था कि हेलीकॉप्टर घोटाले का सबसे बड़ा राजदार भारत की जेलों तक पहुंच जाएगा, ये किसी ने सोचा नहीं था। लेकिन इस राजदार को भारत लाने का काम और कानून के हवाले करने का काम भी हमारी सरकार ने हिम्मत के साथ किया है। ये हमारी सरकार के काम करने का तरीका है, हमारी कार्य संस्कृति है। भाइयों और बहनों, जब व्यवस्था में पारदर्शिता आती है, भ्रष्टाचार खत्म होता है, सुविधाएं मिलती है, जिंदगी आसान बनती है, तो उसका प्रभाव हर क्षेत्र में दिखता है। हमारे खेलों में भी इसका असर देखने को मिल रहा है। आज असम समेत देश के दूरदराज के गांव, कस्बों, छोटे शहरों से, सामान्य परिवारों से निकले युवा देश का नाम रोशन कर रहे हैं। हिमा दास, हिमा दास जैसी हमारी अनेक बेटियां, अनेक युवा साथी नए भारत के नए आत्मविश्वास का आज प्रतीक बनी है। साथियों, हम सभी व्यवस्था परिवर्तन, व्यवहार परिवर्तन और बेहतर इंफ्रास्ट्रक्चर के माध्यम से देश को सशक्त करने का काम कर रहे हैं। आज देश में भविष्य की जरूरतों के मुताबिक सड़कों, पुलों, शहरों, गांवों, सिंचाई और बिजली परियोजनाओं पर तेज गति से काम चल रहा है। आने वाले वर्षों में जब ये तमाम व्यवस्थाएं खड़ी हो जाएगी तो न्यू india की भव्य तस्वीर दुनिया के सामने होगी।